बच्चों, हम कक्षा सात की गणित पाठ्य पुस्तक का अध्ययन कर रहे हैं और हमारा आज टॉपिक चल रहा है बच्चों अध्याय तेरह। क्या नाम है बच्चों इसका? घातांक और घात, Exponents and Powers. बच्चों आज हम प्रश्नावली तेरह शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम भाग एक पढ़ेंगे आज परिचय। घातों के बारे में हम परिचित होंगे कि घात क्या होती है और घातांक किसे कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो ध्यान से समझना है सभी को। सबसे पहले देखो घातांक क्या होती है। बड़ी संख्याओं को पढ़ना, समझना और इनकी तुलना करना कठिन होता है, अतः इन संख्याओं को सरलता से पढ़ने के लिए हम घातांकों का प्रयोग करते हैं। अब जैसे बड़ी संख्या होती है, जैसे दस अरब हो गया, पचास अरब, दस खरब, इन संख्याओं को हम पढ़ना मुश्किल होता है, तो बच्चों इनको घातांक के रूप में लिखकर हम सरलता से पढ़ सकते हैं। जैसे बच्चों दस हजार है, दस हजार की संख्या को हम किस प्रकार लिख सकते हैं? दस गुणा दस गुणा दस गुणा दस, यानी दस को हम चार बार गुणा करते हैं तो दस हजार आता है। तो बच्चों दस हजार को अगर छोटे रूप में लिखना हो तो दस गुणा दस गुणा दस गुणा दस लिख सकते हैं, और इनको भी और छोटे रूप में लिखना हो तो दस की घात चार रूप में लिखा जा सकता है। बच्चों दस कितनी बार गुणा हो रहा है? देखो एक दो तीन चार, तो दस खुद से चार बार गुणा हो रहा है, तो इसको लिखेंगे दस की घात चार। तो बच्चों दस की घात चार गुणनफल दस गुणा दस गुणा दस गुणा दस को व्यक्त करता है, जहां दस तो क्या है बच्चों, जो नीचे वाली संख्या होती है उसको तो बोलते हैं आधार, दस तो आधार है और ऊपर चार है ना, ये इसको बोलते हैं घातांक। तो आधार दस है और घातांक चार है, तो बच्चों दस की पावर चार का मान कितना होता है? दस हजार के बराबर। ऐसे बच्चों दस की पावर पांच का मान कितना होता है? बच्चों दस की पावर पांच यानी दस को खुद से पांच बार गुणा करना है, तो देखो दस गुणा दस गुणा दस गुणा दस गुणा दस, पांच बार कर दिया तो कितने आएंगे? एक लाख। तो बच्चों दस की घात पांच का मान कितना होता है? एक लाख के बराबर। इस प्रकार बच्चों हम संख्याओं को घात में भी लिख सकते हैं और घात को संख्या में भी लिखा जा सकता है जब आधार दस हो। ठीक है बच्चों, समझ गए? अब देखो आगे, वे संख्याएं जिनका आधार दस नहीं है। अब यदि ऐसी संख्या आ जाए जिनका आधार दस नहीं है तो क्या करेंगे? जैसे बच्चों इक्यासी है, इक्यासी को अपन क्या लिख सकते हैं? इक्यासी को लिख सकते हैं तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तीन दिया नौ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस तीन इक्यासी। तो इक्यासी को हम तीन के गुणा के रूप में लिख सकते हैं। तीन को कितनी बार गुणा करें? चार बार, तो इसको लिख देंगे तीन की घात चार, यानी तीन को खुद से चार बार गुणा करना है। बच्चों यहाँ आधार क्या है? आधार तीन है और घातांक चार है, तो इसमें आधार दस नहीं है बच्चों, आधार क्या है? तीन है और घातांक चार है। अब देखो बच्चों पांच की घात तीन, पांच की घात तीन का मतलब पांच को पांच से तीन बार गुणा करना है, तो तीन बार गुणा करने पर कितना आएगा? देखो पांच को पांच से किया पच्चीस, पच्चीस को पांच से किया एक सौ पच्चीस, कितना आ गया बच्चों? एक सौ पच्चीस के बराबर। इस प्रकार हम घात को पूर्ण संख्याओं में बदल सकते हैं। ऐसे बच्चों दो सौ तैंतालीस है, इसको घात में बदलना है तो दो सौ तैंतालीस देखो तीन का गुणा होता है, तो तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तीन को पांच बार गुणा करेंगे तो कितना आएगा? दो सौ तैंतालीस। तो इसको लिख देंगे तीन की घात पांच, जहां आधार कितना है?
आधार तो है तीन और बच्चों घात कितनी है? पांच। समझ गए बच्चों, आधार और घात के अंदर इस प्रकार घात को संख्याओं में और संख्याओं को घात में लिख सकते हैं। आगे देखो घातों के विशिष्ट नाम। अब बच्चों इन घातों के कुछ नाम भी होते हैं, उन नामों को जानना जरूरी है। जैसे बच्चों दस की घात दो है, इसको अपन क्या लिख बोल सकते हैं? इसको या तो हम बोलेंगे दस के ऊपर घात दो, क्या बोलेंगे? दस के ऊपर घात दो, या बच्चों इसको वर्ग भी पढ़ते हैं, दस का वर्ग, घात दो होता है ना बच्चों, इसको बोलते हैं वर्ग या स्क्वायर। दस का दस का स्क्वायर या दस की घात दो या दस का वर्ग। ऐसे बच्चों तीन घात हो, अगर दस की घात तीन है तो इसको घातांक तीन को दस का घन भी पढ़ा जाता है। जैसे बच्चों दस का घन क्या होगा, यानी दस की घात तीन, एक हजार। ऐसे बच्चों तीन का घन क्या होगा? तीन का घन यानी तीन की घात तीन, घन का मतलब है घात तीन, वर्ग का मतलब है घात दो, तो तीन का घन यानी तीन की घात तीन, ये हो जाएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन और ये आ जाएगा सत्ताईस के बराबर। ऐसे बच्चों पांच का घन क्या हो जाएगा? पांच की घात तीन, पांच गुणा पांच गुणा पांच यानी एक सौ पच्चीस के बराबर। ठीक है बच्चों, तो वर्ग और घन के बारे में समझ गए। तीन की घात तीन होगा तो उसको घन पढ़ा जाएगा और घात दो होगा तो उसको वर्ग पढ़ा जाएगा। ठीक है बच्चों, आगे देखो, जब आधार एक ऋणात्मक पूर्णांक हो तब क्या करते हैं? अब बच्चों के यदि आधार ही ऋणात्मक पूर्णांक हो तब क्या करना है? तो सबसे पहले देखो, जैसे माइनस दो की घात तीन, तो माइनस दो की घात तीन का मतलब क्या है? माइनस दो खुद से तीन बार गुणा हो रहा है। तो देखो बच्चों इसको लिख सकते हैं अपन माइनस दो गुणा माइनस दो गुणा माइनस दो। ठीक है बच्चों, इसको खुद से तीन बार गुणा कर दिया। अब गुणा करो, देखो माइनस दो को माइनस दो से गुणा करेंगे तो पहले संख्या को गुणा करेंगे, दो दूनी चार, और माइनस को माइनस से करेंगे तो प्लस का चार। अब प्लस का चार किससे गुणा होगा? माइनस के दो से। अब संख्याओं को गुणा करो, चार को दो से किया आठ, प्लस को माइनस से किया माइनस के आठ, तो बच्चों माइनस दो की घात तीन का मान आ गया माइनस आठ के बराबर। और बच्चों माइनस दो की घात चार का मान कितना आएगा? तो देखो माइनस दो गुणा माइनस दो गुणा माइनस दो और गुणा माइनस दो। बच्चों पहले देखो दो संख्याओं को करेंगे, दो दूनी चार, प्लस का चार आ गया क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, तो प्लस चार गुणा माइनस दो गुणा माइनस दो। अब बच्चों चार को दो से गुणा किया तो आठ और प्लस माइनस माइनस का आठ गुणा माइनस दो। अब आठ को दो से गुणा करो तो सोलह और माइनस माइनस प्लस, तो प्लस के सोलह ही आ जाएंगे। तो बच्चों देखो दो माइनस दो की घात चार कितना आ गया? प्लस के सोलह, माइनस दो की घात तीन माइनस के आठ। तो ध्यान रखना बच्चों, अगर माइनस की संख्या के घात विषम है घात कितनी है? विषम है तो आंसर भी माइनस में आएगा, और घात सम है तो आंसर प्लस में आएगा। माइनस की अगर घात विषम है तो माइनस आएगा और घात सम है तो प्लस आ जाएगा। ठीक है बच्चों, समझ गए? तो आधार ऋणात्मक हो तब भी हम आसानी से हल कर सकते हैं। अब देखो आगे, गुणनखंड को घात रूप में लिखना। किसी भी गुणनखंड को घात रूप में किस प्रकार लिखा जाता है? जैसे बच्चों एक गुणनखंड दिया हुआ है ए गुणा ए गुणा ए गुणा बी गुणा बी, तो इसको किस प्रकार लिखेंगे बच्चों? देखो ए को कितनी बार लिखा हुआ है, ए है तीन बार, तो ए की घात तो कितना हो जाएगा तीन, और बी कितनी बार है दो बार, तो बी की घात दो। तो बच्चों अलग अलग संख्याएं हैं तो उनको अलग अलग घात रूप में लिख लेंगे। जैसे ए तीन बार है तो ए की घात तीन और बी की घात भी यहाँ दो आएगा बच्चों। बी कितनी बार है दो है तो बी की घात दो। ठीक है बच्चों, समझ गए सभी, ए की घात तीन और बी की घात दो। अब बच्चों एक उदाहरण देखो, 128 को दो की घात के रूप में लिखिए। 128 को दो की घात रूप में लिखना है तो बच्चों देखो दो एक सौ अट्ठाईस के गुणनखंड करेंगे जिसमें दो की घात करेंगे, तो देखो 128 के गुणनखंड, सबसे पहले दो का भाग देंगे, दो का भाग बारह में छह बार, आठ में चार बार, फिर दो का भाग देंगे चौसठ में तो तीन बार और दो बार तो बत्तीस आ गया। फिर दो का भाग देंगे सोलह बार, दो का भाग दिया आठ बार, दो का भाग चार बार, दो का भाग दो बार और दो का भाग एक बार। जब तक लास्ट में एक नहीं आ जाता तब तक हमें भाग देते रहना है। इसे क्या कहते हैं बच्चों, अभाज्य गुणनखंड। क्या कहते हैं? ये जो इधर संख्याएं आएंगी ये हो जाएगी 128 के अभाज्य गुणनखंड। तो 128 को इनके गुणा के रूप में लिख सकते हैं बच्चों अपन। 128 बराबर क्या आ गया, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, कितनी बार है बच्चों देखो एक दो तीन चार पांच छह सात बार, तो चार पांच छह और सात, तो दो को सात बार गुणा करेंगे तो कितना आएगा 128। और इसको घात रूप में कैसे लिखेंगे बच्चों, दो की घात सात, दो कितनी बार गुणा हो रहा है खुद से सात बार, तो इसको लिख देंगे दो की घात सात के रूप में। ठीक है बच्चों, ये समझ में आ गया। अब सात सौ उनतीस को क्या लिखेंगे, तो सात सौ उनतीस के भी हम क्या करेंगे अभाज्य गुणनखंड। तो ध्यान से देखो सात सौ उनतीस के सबसे पहले तीन का भाग, तीन दूना छह, तीन चौक बारह, तीन तिया नौ, फिर तीन का भाग तीन आठ चौबीस, तीन एकम तीन, तीन का भाग सत्ताईस बार, तीन का भाग नौ बार, तीन का भाग तीन बार और तीन का भाग एक बार। जब सात सौ उनतीस में तीन का भाग देते जाएंगे तो हमारे लास्ट में एक आ जाएगा, तब तक भाग देना है। अब देखो ये अभाज्य गुणनखंड हो गए, तो इसको लिखेंगे तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, यानी तीन की घात छह। तो बच्चों सात सौ उनतीस को हम तीन की घात रूप में क्या लिखेंगे, तीन की घात छह, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, दोनों उदाहरण समझ में आ गए।
तो बच्चों आज हमने प्रश्नावली तेरह शुरू करी, जिसमें हमने क्या क्या सीखा कि घात क्या होती है, घातांक क्या होता है और आधार क्या होता है। और बच्चों संख्याओं से घात बनाना और घात से वापस संख्या बनाना भी सीखा। और बच्चों उदाहरण यानी अभाज्य गुणनखंड से हमें घात रूप में संख्याओं को लिखना भी आ गया। और बच्चों आशा करता हूँ आपको सभी बातें समझ में भी आई होगी। बच्चों अगर फिर भी कंफ्यूजन है तो आप वीडियो को शुरू से दोबारा देख सकते हैं, जिससे आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। अब बच्चों अगले पार्ट में हम शुरू करेंगे प्रश्नावली तेरह पॉइंट एक के उदाहरण। Thank you.